नमस्कार, आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल में। मैं आचार्य पंकज शास्त्री आपका अपने चैनल पर हार्दिक अभिनंदन करता हूं। उपस्थित हूं मकर राशि का वार्षिक राशिफल सन 2021 को लेकर के। इस संपूर्ण सन 2021 में कैसा रहेगा मकर राशि के जातकों का, आपके राशि तत्व के बारे में हम जानेंगे। साथ ही चर्चा करेंगे कि आपके लिए कौन से वह माह होंगे जिन माहों में आप अत्यधिक लाभ प्राप्त कर सकते हैं और कौन से वह लाभ, कौन से वह माह होंगे जिनमें आपको हानि हो सकती है, कौन से क्षेत्र में आपको अत्यधिक प्रबल मेहनत करनी होगी और कौन से माह में आपका भाग्योदय होगा, कैसे आप संपूर्ण सन 2021 को और भी मंगलमय बना सकते हैं, इसका उपाय भी हम आपको बताएंगे। लेकिन उससे पूर्व हम आपको बता दें कि जो यह राशिफल है यह चंद्र कुंडली और लग्न कुंडली दोनों के माध्यम से तैयार किया है। अर्थात यदि आपका मकर लग्न है, मकर राशि है, तो आप इसको देख सकते हैं, पर यदि चंद्र कुंडली से आप इसे देखें तो ज्यादा सटीकता आपको देखने को मिलेगी, क्योंकि चंद्र कुंडली गोचर कुंडली होती है, तो चंद्र कुंडली के माध्यम से देखेंगे तो ज्यादा सटीकता आएगी। तो आइए प्रारंभ करते हैं और सर्वप्रथम देखते हैं मकर राशि की कुछ विशेषता। मकर राशि हमारे भचक्र की दसवीं राशि है। मकर राशि का स्वामी शनि होता है और शनिदेव महाराज चूंकि न्याय, न्याय के देवता हैं तो परिश्रम बहुत करवाते हैं मकर राशि के जातकों को। यह राशि सौम्य प्रकृति की है और चर राशि है, चलायमान राशि है। पृथ्वी तत्व विराजमान इस राशि में है, अर्थात पृथ्वी तत्व की यह राशि है। मकर राशि अथवा मकर लग्न के जातकों के लिए शुभ रत्न होता है नीलम। अच्छे भाग्य के लिए जन्म कुंडली में अच्छी स्थिति में शनि हो तो निश्चित रूप से आपको नीलम धारण करना चाहिए और इस रत्न को धारण करने से निश्चित रूप से आपके भाग्य में वृद्धि, आपके कार्य क्षेत्र में वृद्धि, आपके व्यवसायिक क्षेत्र में वृद्धि, एजुकेशन में वृद्धि आपको देखने को मिलेगी। आइए जानते हैं अब मकर लग्न अथवा मकर राशि का स्वभाव, इसमें जन्मे जातक कैसे होते हैं। तो मकर राशि अथवा मकर लग्न में जन्म लेने वाले जातक मध्यम कद, नयन नक्श तीखे, सुंदर मुखाकृति वाले होते हैं। इनमें काले घने बाल और पतली कमर वाला ऐसा जातक होता है। जातक गंभीर, भावुक हृदय, संवेदनशील, उच्चाभिलाषी पर सेवा धर्मी वाला होता है। मकर लग्न अथवा मकर राशि के जातकों के लिए दो ग्रह बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं, बुध और शुक्र। लग्नेश शनि तो निश्चित रूप से वृद्धि ही करेंगे, लेकिन शुक्र और बुध, बुध होते हैं आपके लिए भाग्य स्थान के स्वामी और छठे स्थान के स्वामी, जबकि शुक्र होते हैं पंचम स्थान और दसम स्थान। तो शुक्र आपके लिए बहुत ही अच्छी स्थिति के ग्रह हैं, बहुत ही योग कारक ग्रह हैं। तो शुक्र केंद्र और त्रिकोण का स्वामी ऐसे जातकों के लिए होता है। तो निश्चित रूप से बुध और शुक्र शुभ होने पर व्यवहार कुशल, गहन विचार एवं सूक्ष्म विश्लेषक ऐसा जातक होता है। महत्वपूर्ण निर्णय लेने में समर्थ होता है। क्षमाशील प्राय कम होते हैं, जिनसे एक बार इनका क्रोध हो जाता है वह जिससे ये कुपित हो जाते हैं तो निरंतर इनकी शत्रुता, जो ये शत्रुता की भावना है, इसको भुला पाना इनके लिए कठिन होता है। बहुत ही तेज स्मरण शक्ति वाला और लंबे समय तक अपनी बातों को याद रखने वाला ऐसा जातक होता है। चर राशि एवं लग्न होने से जातक मानसिक व आत्मिक शक्ति इसकी प्रबल होती है। यदि गुरु और शनि भी शुभ हो तो जातक नर्म स्वभाव, विनम्र होता है और विनयशील व्यवहार वाला होता है। यह जिस भी समाज में जाता है उसी प्रकार से अपने आप को ढाल लेता है, उसी समाज के अनुसार अपना आचरण कर लेता है। ऐसा जातक तर्कशील होता है, भली बुरी बात को पहचानने वाला अवश्य होता है। यदि आप भी मकर लग्न अथवा मकर राशि के जातक हैं और आप अपने जीवन के 22, 24, 28, 32 और 46 वर्ष में हैं, वह 2021 में होने जा रहे हैं। फिर से सुने, यदि आप भी मकर राशि के हैं, मकर लग्न के हैं और आप अपने जीवन में 22, 24, 28, 32 व 46 वर्ष के होने जा रहे हैं तो निश्चित रूप से आपके लिए सन 2021 बहुत बड़ा वरदान लेकर के आया है। आप बहुत तरक्की करने वाले अपने जीवन में हैं। यह आपके भाग्योदय वर्ष है और इन वर्षों में यदि आप हैं तो निश्चित रूप से आप जिस भी सुख से वांछित हैं, जो भी सुख है उस सुख से यदि वांछित हैं तो थोड़ा सा लाभ करने से, थोड़ा सा प्रयत्न करने से आपको वह सुख प्राप्त हो सकता है। तो अब आइए जानते हैं मकर राशि के जातकों का वर्षफल संपूर्ण 2021 में क्या स्थिति रहेगी। वैसे आपका राशि स्वामी शनि, और शनि जिस भी राशि में जाता है सबसे लंबे समय तक राशि में रहता है, अर्थात उसी राशि में संचरण करता है। तो शनिदेव महाराज रहने वाले हैं इस संपूर्ण वर्ष मकर राशि में, अर्थात अर्थात अपनी ही राशि में रहेंगे स्वराशिस्थ होने से, लेकिन आप पर साढ़े साती का प्रभाव होगा।
तो विपरीत परिस्थितियों, इस संपूर्ण वर्ष में विपरीत परिस्थितियों के बावजूद नई नई योजनाएं आपकी बनेंगी। मानसिक तथा पारिवारिक उलझनों के बावजूद भी बीच बीच में आपको धन लाभ होगा। विदेश गमन, भूमि, वाहन इत्यादि का सुख प्राप्त होगा। वर्ष आरंभ से 5 अप्रैल तक गुरु इसी राशि पर रहेंगे, अर्थात नीच राशिगत रहेंगे, शनि के साथ युति बनाएंगे। तो एजुकेशन के क्षेत्र में आपको कहीं ना कहीं दिक्कतें देखने को मिल सकती हैं। एजुकेशन से संबंधित समस्याएं व इससे जुड़े हुए कार्य जैसे अध्यापन से संबंधित कार्य, धर्म कर्म के से संबंधित कार्य, इन सभी संबंधित कार्यों से आपको कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत रुकावटें देखने को मिलेंगी। लेकिन शनि उसी में है तो भूमि वाहन आदि का सुख आपको प्राप्त होगा। लेकिन व्यय भी आपका बढ़ चढ़ करके रहने वाला है। संपूर्ण सन 2021 में व्यय आपका अत्यधिक होगा, अपनी यात्राओं को लेकर के होगा और कहीं ना कहीं भूमि इत्यादि खरीदने के योग भी आपके बने हुए हैं, तो निश्चित रूप से भूमि इत्यादि पर भी व्यय होगा। राहु पंचम स्थान पर संपूर्ण वर्ष में स्थित रहने वाले हैं, जबकि केतु लाभ स्थान में रहेंगे। तो आप सट्टा लॉटरी, शेयर मार्केट इत्यादि के यदि एक्सपर्ट हैं तो आपके लिए इस समय बहुत ही अच्छी स्थिति है। यदि आप उसको भांपते हैं, यदि आप बहुत ज्यादा एक्सपर्ट हैं और उसको भांपना जानते हैं तो निश्चित रूप से यहाँ लाभ की स्थितियां आपके लिए बन रही हैं। लेकिन यदि आप किसी क्षेत्र के भी आपको नॉलेज नहीं है, आप नहीं भांपना आता आपको, तो आपको यहाँ जोखिम भी उठाना पड़ सकता है। लेकिन यदि आप शेयर मार्केट इत्यादि में शेयर इत्यादि खरीदते हैं आए हैं तो निश्चित रूप से यहाँ आपको कहीं ना कहीं लाभ देखने को अवश्य मिलेगा। राहु पंचम में है तो जो विद्यार्थी वर्ग है उनके लिए कहीं ना कहीं दिक्कतें आने आवश्यक है, अर्थात निश्चित रूप से आएंगी ही, तो यहाँ दिक्कतें आएंगी। आपको अपने पढ़ाई के क्षेत्र में विशेष रूप से एकाग्र रूप से पढ़, पढ़ना चाहिए। यदि आपका मन भटकता है तो आपको निश्चित रूप से कोई ना कोई मेडिटेशन अवश्य करना चाहिए कुछ समय तक, और अपने मन को नियंत्रित करने का आपको प्रयत्न करना चाहिए। विद्यार्थी वर्ग के लिए बहुत अच्छा नहीं कहा जा सकता, लेकिन जो जातक राजनीति से जुड़े हैं उनके लिए लाभ की स्थितियां जरूर देखने को मिलेंगी। जो जातक राजनीति से जुड़े, किसी भी प्रकार से जुड़े हैं तो कहीं ना कहीं आपको लाभ देखने को अवश्य मिल सकता है। 14 जनवरी से लेकर के 12 फरवरी तक सूर्य इसी राशि पर संचार करेंगे, अर्थात मकर राशि होंगे, तो निश्चित रूप से यहां पर भी आपको किसी न किसी प्रकार से थोड़ी बहुत उलझने अवश्य देखने को मिलेंगी, क्योंकि सूर्य की शत्रुवत राशि है, तो यहां आपको कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं से परेशानी अवश्य देखने को मिल सकती है। आपके स्वास्थ्य के लिहाज से, आपके घरेलू उलझने से, आपको अत्यधिक क्रोध से कहीं ना कहीं दिक्कतें आनी शुरू हो सकती है। अपनी वाणी पर विशेष रूप से आपको इस समय ध्यान देना चाहिए। 14 जनवरी से 12 फरवरी तक अपनी वाणी के माध्यम से किसी प्रकार का कलह उत्पन्न करें तो संयमता के साथ बातचीत करें।
दो जून से 19 जुलाई तक मंगल की स्वच्छ दृष्टि इस राशि पर रहेगी, अर्थात सप्तम स्थान पर मंगल होंगे तो मकर राशि पर उनकी उच्च दृष्टि रहेगी। यहां आपको कहीं ना कहीं अपने स्वास्थ्य को लेकर के रिलीफ तो मिलेगा, लेकिन साथ ही अपने कार्य क्षेत्र को लेकर के, अपने व्यवसायिक क्षेत्र को लेकर के आप में एक अलग ही ऊर्जा रहेगी, अर्थात अधिक ऊर्जावान आप अपने आप को देखेंगे अपने कार्य क्षेत्र को लेकर के। लेकिन मंगल और शनि का मध्यम सप्त सम सप्तक योग भी रहेगा, तो ऊर्जा तो रहेगी, जोश भी रहेगा, लेकिन जोश के साथ साथ संयमता के साथ आपको कार्य करना चाहिए। कहीं ना कहीं यदि आपने तेजी से कार्य करना प्रारंभ किया तो जितनी तेजी से कार्य करते हैं उतनी तेजी से आप नीचे आ सकते हैं। तो संयमता के साथ सोच विचार करके आपको कार्य करना चाहिए। ऐसा क्या न करें इस संपूर्ण सन 2021 में जिससे आपको हानि हो। विद्यार्थी वर्ग को किसी भी प्रकार से प्रेम इत्यादि में नहीं पड़ना है, किसी प्रकार से कोई नशे इत्यादि का आदि नहीं होना है। यहाँ आपको दिक्कतें हो सकती हैं। ऐसी स्थिति में बिल्कुल भी लापरवाही नहीं करनी है। जो विद्यार्थी वर्ग है उसको सजगता के साथ कार्य करना है। आप, आपके लिए अच्छा वर्ष नहीं कहा जा सकता। जो जातक धर्म कर्म के क्षेत्र से जुड़े हैं, अध्ययन व अध्यापन के क्षेत्र से जुड़े हैं, किसी भी प्रकार से वक्ता प्रवक्ता के कार्य से जुड़े हैं, उनको अपनी, अपने शिष्टाचार में रहना चाहिए, अभद्रता पर न रहे। इससे आपके कहीं ना कहीं समाज में आपकी प्रतिष्ठा पर आंच आ सकता है। निश्चित रूप से यहाँ सब ऐसे जातक जो परदेश जाना चाहते हैं, विदेश जाना चाहते हैं, किसी के झांसे पे ना आए, आपके साथ छलावा हो सकता है। झांसे में आने से बचें। अपनी ही जान पहचान से आपको स्वयं के परिश्रम से वहां जाना होगा, तो इस बात का भी विशेष रूप से ध्यान रखें। इस सन 2021 में ऐसा क्या उपाय करें जिससे आप अत्यधिक उन्नति प्राप्त कर सकते हैं? तो लगातार सात शनिवार आपको अपने इष्टदेव के आगे सरसों के तेल के दिया जलाना है, शनि के महामंत्र का जप करना, करना है। ओम प्राम प्रीम प्रोम सौ शनिश्चराय नमः इस महामंत्र का आपने जप करना है। नीले रंग की बोतल में पानी डालकर सात दिन धूप में रखना है। फिर उस पानी को नहाने वाली पानी की बाल्टी में डालकर उसे स्नान करना है। और लगातार पांच शनिवार को आपको निश्चित रूप से लोहे का दान अवश्य करना चाहिए। और तारपिन के तेल से यदि स्नान कर सकते हैं तो तारपिन के तेल से स्नान करें, तो आपका जीवन मंगलमय हो, यही हम मंगल कामना करते हैं। नमस्कार। जानकारी अच्छी लगे तो इसको शेयर अवश्य करिएगा और चैनल पर यदि आप नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।